नमस्कार दोस्तों टार्गेट विद पीएस पर हर चैनल में आपका स्वागत है सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाय होती है जो विभीन समचार पत्रों पर चाहिवी होती है और विद्यार्थियों के लिए अवश्रक होती है तो आए शुरू करते हैं और देख लेते है कि अगर आप लोग उत्तर प्रिदेश अधिनस सेवर चैनाय की परिक्षा पी इटी की तियारी कर रहा है तो एक्जामपूर यूट्यूब चैनल पर एपमन्यू बैच जो लांच हो चुका है 45 दिन का ये कोर्स है और इस कोर्स में आप लोगों को मौक्टिस्ट मिलेगा प्रेक्टिस कोईश्चन मिलेंगे फ्री बुक भी मिल रही है और अगर आप लोग एक कोड करेंगे रैंक 15 का तो इसमें 15 परसेंट का डिसकाउंट भी देखने को मिलेगा ये सब ही जो क्लासेज हैं ये एक्जांपूर के ऑफिसल एप पर चलेंगे जिसकी जो लिंक के वने डिस्क्रिशन बाक्स में दे दिया है चलिके सुरू करते हैं आज की सूचना को आज की सबसे पहले सूचना है में नीचे भी गिर गए जिनका मीडिया को देखकर दर्द चलाक उठा ये लोग इस बात पर अड़े हैं कि अगर उन्हें नौकरी नहीं मिली तो वो खुदकुशी कर लेगे सुबात के इक बात है कि B8, BTC, D8 जैसी पढ़ाई टीचर बनने के लिए ही की जाती है और ये सभी कोर्स चलाने की मानता सरकार ही देती है लेकिन आब वही डिग्री लेकर गूम रहे हैं नौजवान सरकारों के जी का जंजाल बन गया है जो सरकारी स्कूलों में खाली पदों का आंकड़ा लेकर सवाल उठाते गुम रहे हैं फिर हर सरकार के तरब से तो कोई बयान नहीं आया है नई प्राथमिक सिचक भरती की मांग को ले करके और सरकार ने उल्टे आकड़े पेस किया है कि हमने कितनी भरतियां की है यहां पर आप लोग देख सकते हैं फिद्ध्यार्थियों का यहां पर आरोप है देखिए लिखा हुआ है कि OBC कोटे की 18598 सीट में से मात्र 2637 सीटे दी गई है 79,000 सायक शिक्षक वर्थी प्रकरण में शामिल OBC और SC वर के वर्थियों ने सुमवार को सुबह बेसिक शिक्षा मंत्री 37 चंद्र दिवेदी के आवास पर पहुंच कर प्रतसंद किया और बड़ी संक्या में OBC और SC वर के वर्थियों ने पहले राज सायक जेक अनुसंदार इवं प्रशिक्ष्ण परसत यानि की SCRT और फिर शिक्षा मंत्री के डाली गंज इस्तित आवास को घेर करके नुक्ति दिये जाने के मांग की यानि कि यह वो विद्यार्थी थे जो OBC आरक्षण को लागू करने की मांग कर रहे थे और इनका आरोप है कि 79,000 सिक्षक वर् अचन दिया गया वहीं पर सरकार की तरफ से भी आगले इसपष्ट किये गया है कि जो 69,000 सिक्षक वर्थी थी उसमें 31,000 OBC अबर्थी चैनित दुएदी बेसिक सिक्षा राजमंत्री 37 चंद्र दुएदी ने कहा कि बेसिक सिक्षा परिशत में 69,000 सायक अध्यापक वर्थी में 31,000 अबर्थी चैनित हुएं जबकि समान वर्थी के जो अबर्थी है वो महज 20,301 अबर्थी का ही चैन हुआ है उन्होंने कहा कि OBC वर्थी को नियमा अनुसार आरचन नहीं देने के जो आरोप हो पूरी तरीके से बेविनियाद है दुएदी ने सोम वार्थ को निशा 288 पदोबर OBC और SC वर्थी मेरिट के स्थान पर चैनित हुए है यानि कि इतने विद्यार्थियों ने ओर्लैप किया है उन्होंने का कि यह गलत है कि विभाग राश्ट्री पिश्डवर्ग आयोग के पत्त का सवाब नहीं दे रहा दर असल आयोग ने कोई रिपोर्ट सौ संजय उपाध्या ने 79,000 शिक्षक वर्थी के वर्थियों की बड़ी परिशानी दूर कर दिये असल में कल जो नवन्यूक तो है संजय उपाध्या उन्होंने अपना कारभार भी क्रहन कर लिया है और नीचे लिखा है कि सच्चियों ने सिक्षक वर्थी परिक्षा में पास करते हैं अमर उजाला ने अपने पात जून के अंग में शिक्षक वर्थी वर्थियों की इस समस्या को प्रमुक्ता से उठाया था यह देखिए यहां पर लिखा हुआ है सच्चिव परिक्षा नियमक पराधिकारी संजय उपाध्या ने सुमार को पदभार ग्रण कर लिया संजय उपाध्या इससे पूरू डायट प्रचार गौतम बुद्र नगर के परकार रत्ते सची परिक्षा नियमक पराधिकारी ने कहा कि सासन के दिशा निर्देश नों सभी परिक्षा कराना एवं समय पर परिणाम गोशित करना उनकी प्रात्मित्ता होगी उन्होंने कहा कि पहले हुए परिक्षाओं के साथ दूसरे जिम्मेदारियों के बारे में जानकारी लेंगे इसके बाद वायत्य करेंगी कौन सी परिक्षा कब होगी इसके बारे में सासन जो निर्देश देगा उसके अधार पर काम किया जाएगा तो बात यहां पर है TET और एडिट जो इसके बारे में जल्द ही निर्ण लिया जाएगा एडिट जूनियर हाइस्पुल भरती के जहां पर जो है आविदन लिए जा चुके हैं TET के तो अभी तक आविदन भी नहीं लिए गये हैं अगली सूचना है TGT और PGT की जहां पर बहुत सारे विद्यार्थी मांग कर रहें कि TGT और PGT के जो 27,000 पत्रों के हवाले से बताया गया था कि माजमिक्स सिवा वोड में 27,000 पत्रों वहां पर जो भरती प्रतिया चल रही है उसी में इन पतों को जोड़ दिगा जाए वहीं पर बहुत सारे ऐसे भी चात संक्टन है और बहुत सारे ऐसे वी विद्या जोड़ान कारी दी गई है लिखा मादमिक सिख्टसिवा चैन बोड के समस्त प्रतियों की चातर भाई यों बहनों को अवगत कराना चाहूंगा कि मादमिक के 27,000 पत्रों को 27,000 पतों का अधियाचा नहीं आया है लेकि 27,000 पतों के नय विद्यापन के लिए प्रतियों की मो पूर्चा की जो टीम है उसके द्वारे दूसरे विग्यापन का विकल्प दिया जाएगा ताकि अधिक्तम विक्तियों को अधिक्तम सुख यानि की अधिक्तम विरुजगारों को नौकरी मिल सके फिलहाल सासन को और और अधिकारियों को इसपस्ट करना चाहिए कि यह जो 27,000 अरपत हैं उनका क्या होगा अगली सुखना है उत्तर प्रदेश दरोगा भरती की लिखा दरोगा भरती आयूसी में छूट की मांग कर रहे हैं विद्धार्थी यहां पर लिखा कि इलापत हाई को तो होगी की दरोगा प्लाटून कमांडर पीएसी वाफार इस्टेसन आफ विद्धार्थी की जा रही है ऐसे में चूट दी जानी चाहिए यह आदेश नायमूर्थी एमसी त्रिपार्थी ने रजत देख्चित वह तेरह अनकी याजकाओं पर दिया है नीचे लिखा कि याची का कहना कि 24 फरवरी 21 को 9027 दरोगा 484 प्लाटून कमांडर 23 पीएसी व बहुत सार जो विद्धार्थी हो और एज हो गए हैं सरकार ने कांस्टेबल बर्ति में अबर्तियों को आई सीमा में चूट दी है याचियों ने चूट की मांग किये कि इंतो कोई भी निरणा नहीं लिया गया है जिस पर यह याच का दायर की गई है देखते हैं सरकार इस सालबात सोमार को प्राविदिक शिक्षा विभाग में प्रवक्ता के दो पदो पर सीडी वर्ति का अंतिम चैनल परणब जारी कर दिया है वहीं आयूस युनानी विभाग में भी प्रवक्ता के एक पत कर रिजल्ट जारी किया गिए अगले सुजना चैनित बर्थियों को चल्द मिलेंगी निगती प्रवक्ता वर्ति की बात हो रही है जुलाई के three व सता में खालेज आंवंटञान की प्रक्रीया पूरी करने की तयारी है प्रदेश की राजकी महविद्यालियों में प्रवक्ता वर्ति के तहट कांसलिंग से वन्चित रह गया अबठियों को इस प्रतियों को जल्दी ही निक्ति-पत्र वित्रत कर दिये जाएंगे विभाग ने मुख्यमंत्री से चैनित अब्यर्थियों को निक्ति-पत्र वित्रण के लिए समय मांगा है पूरू में 30 जून को निक्ति-पत्र वित्रत की जाने कारक्रम तो जिसे इस्तिक्रत कर दिया गया इसके बाद में एड़ेट जूनियर हाइज स्कूल भरती का एक मामला है जो हाई कोड में जिसकी आसुनवाई हो नहीं पचास प्रिशत को लेकर यह मामला है ग्रेजवेशन में 50 प्रिशत की बातार रग दी गई ह जबकि NCTE ने इसकी इनमर्द को खटा दिया गया है बहुत सारे राज्यों ने भी हटा दिया है लेकिन PNP नहीं माना है और बहुत सारे जो विद्धारती हैं वो आवेदन नहीं कर पाए हैं विद्धारती कोड चले गया है और आज देखते हैं इसकी बारे में क्याने रण आजट से कर देखते हैं विद्धारती हैं सेलहीं माना है ओर्जा purpose लigns हैं आजट